प्रेम स्वरूपों शरीर माने क्या है? सभी अंगों से युक्त ये मनुष्य शरीर नहीं तो पंच भूतों से, पंच प्राणों से युक्त ये मनुष्य दे है ये शरीर नहीं है समस्त चराचर जगत दिखाई पड़ने वाला ये संसार शरीर ही है इसलिए मैं शरीर नहीं हूँ फिर तुम क्या हो? वैदान्तिक परिभाशा के अनुसार ये प्रधान, प्रामानिक और अत्युन्नत ज्ञान परन्तु इस तरह के ज्ञान को सब प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं हम जो देख रहे हैं वो सारा द्रिश्य है तारे द्रिश्य है सूर्य चंद्रादी द्रिश्य है पंच भूत द्रिश्य है सारा जगत भी द्रिश्य है इस सारे जगत को तुम किस तरह देख रहे हो? उसी तरह तुम अपनी देख को देख पा रहे हो इसलिए तुम्हारा शरीर भी द्रिश्य है जो देखता है वो द्रिष्टा है तुम अपने शरीर को देख रहे इसलिए शरीर द्रिष्य है देखने वाला द्रिष्टा है द्रिष्टा नहोने से द्रिष्य नहीं है द्रिष्टा, द्रिश्य, दोनों न होने वाले जगत हैं वही शून्य है कुछ लोग ऐसा कहते हैं वे सब अर्थ रहित शब्द शून्य अगर कोई कहता है तो शून्य को देखने वाला कोई होना चाहिए न बगेर देखे कोई शून्य कैसे कह सकता है इसलिए शून्य को भी देखने वाला द्रिष्टा है इसलिए दुनिया को गणपती ने इसी द्रिष्ट तत्व के स्वरूप का बोध कराया है गणपती तीन शब्द ग माने बुद्धी न माने विज्ञान बुद्धी और ज्ञान का अधिपती ही गणपती है इसलिए सभी गणों का नायक होने के कारण इनको गणपती कहते हैं सभी गणों को अपने हाथ से खिला के गा के जुलाने वाले तत्व वाला होने के कारण उनको गणपती कहा है इनको विनायक भी कहते हैं अर्थात उनका कोई और नायक नहीं है वे सर्वस्वतंत्र हैं सबके नायक हैं सबके उपर एक तरह के अधिपती हैं पर विनायक का अधिपती नहीं है मतलब जिसका मन है उसको ही नायक है जिसको मन ही नहीं उसके लिए नायक कहां मतलब अमनस्क के परे जो तत्व है वही विनायक तत्व है इस तरह के विनायक तत्व को हम सही ढंग से नहीं समझ कर कोई हाथी की सून के साथ चार हाथों वाले बड़े-बड़े कानों सही दिखने वाले स्वरूप को ही विनायक त्व समझ रहे हैं सारे विश्व, सारे जगत, समस्त शून्य एवं समस्त प्राणियों के अधिपती हैं विनायक कोई शुबकार्य करना हो कोई संगीत गाने से पहले सर्व प्रथम लंबो दरा कहकर शुरू करते हैं इसका मतलब लक्ष्मी के प्रधान विनायक है लक्ष्मी के प्रधान यहां लक्ष्मी माने क्या है धन कनक वाहन से युक्त देवी को लक्ष्मी कहते हैं आजकल की दुनिया में वे लक्ष्मी नहीं है वे धन लक्ष्मी है कई तरह की आठ लक्ष्मिया है पर विनायक वो लक्ष्मी स्वरूप नहीं है सच में इंसान के लिए धन क्या है सुख आनन्द ये दोनों इंसान के लिए सच्चे धन है सुख और आनन्द नहीं हैं तो कितना भी धन होने से क्या लाब सच में सुख देने वाले विनायक जिसमें बुद्धी की शक्ति सामर्थ्य है ये बुद्धी ये सिद्धी दोनों की उपस्तिती से मनुष्य को सुख और आनन्द मिल रहा है इसलिए लोक पुराणों में सिद्धी बुद्धी को विनायक की पत्निया कहते हैं मतलब ज्यान और बुद्धी के नायक होने की वजह से इन दोनों का पती बताया गया है सिद्धी बुद्धी दोनों का मास्टर होने की वजह से सिद्धी बुद्धी के लिए नायक हैं पती अधिपती विनायक को कहते हैं इस बुद्धी ज्यान दोनों के सैयोग से मनुष्य को सुख और आनन्द की प्राप्ती हो रही है इसलिए सुख और आनन्द विगनेश्वर के पुत्र बताये गए हैं लौकिक संबंध से भौतिक संबंध वालों को इस तरह का उपमान थोड़ा बहुत त्रिप्ती देता है कोई भी अभीष्ट एवं कोई मनुभाव न रखने वाले विनायक के लिए पत्निया क्या पुत्र क्या पती मतलब केवल भरता ही नहीं अधिपती बुद्धी विज्ञान का अधिपती होनी की वज़े से उन दोनों का पती कहलाते हैं अनाधिकाल से भारतीय विनायक की और भी कई तरह से आराधना करते आ रहे हैं केवल भारतीय ही नहीं इतिहास में जहाकने से अनेक देशों में विनायक के तत्व की समझ अनाधिकाल से व्यापत है थाइलेंड, जापान, जर्मनी, ब्रिटेन, सभी जगह इस विनायक तत्व की समझ विद्धिमान रही है आज भी थाइलेंड में विनायक की मूर्तियां मिलती हैं इतने बड़े पेट वाला इतने छोटे से चूहे को उपर कैसे बैट सकता है सच में गूढार्थ न जानने वाले मूर्ख लोग इस तरह विपरीतार्थ निकालकर नानार्थ बढ़ाकर यथार्थ को भूल गए मूशिक मतलब अंधेरा मतलब विनायक ने अंधकार को कुचल कर ज्ञान भास कर प्रकाशित किया अर्थात मूशिक को अपने नीचे दबा दिया अंधेरे को कुचल दिया अंधेरे को कुचलने की वजह से प्रकाश विक्सित हुआ मूशिक वाहन मतलब चुहे की सवारी नहीं अंधेरे को कुचल कर क्यान प्रकाश सब को प्रदान करने वाले विनायक हैं इतना ही नहीं वे विगनेश्वर हैं ये विगनेश्वर क्या है? इंसान के समक्ष आने वाले सभी विगनों का उन्मूलन करने वाला विग्यान का बोध कराने वाला इसलिए उस विग्यान का प्रसार करने के निमित गनेश चतुर्थी के दिन विध्यार्थी गनेश पूजा ज्यादा करते हैं पुराने समय में विनायक चतुर्थी आने से एक भी विद्यार्थी के हाथ में किताब नहीं होती थी दस दिनों तक किताबों को विगनेश्वर के पास रख कर विनायक की आराधना करते थे पढ़ाई क्यूं नहीं कर रहे हो पूछने से किताबें गणेश जी के पास हैं कहते थे मतलब किताबों में विज्ञान को भर कर बाद में उस किताब में इस्थित ग्यान को विज्ञेश्वर मस्तिश्क में पहुचाते हैं ऐसी माननेता थी उस समय परंतु आजकल की आधुनिक दुनिया में लोगों को विज्ञेश्वर नहीं चाहिए विज्ञान भी नहीं चाहिए केवल पैसा चाहिए इस पैसे से खुशी मिलती है क्या कोई सुख मिलता है क्या नहीं सुख और आनंद केवल मन से संबंदे थे इसलिए उन दिनों अध्यापक विज्ञार्थियों को सिखाते थे अरे पगलूं MABA पास किये हुए बड़ा नाम कमा चुके बहुत धनवान और दानशील भी विश्व विख्यात पुन्यात्माएं भी लंबी उम्र और उम्दा स्वास्थ संपूर्ण बलवान भी निरंतर जब तब करते हुए वेदपाथी ब्राम्हन भी भक्तों को कभी भी समान नहीं होते इतना सारा विद्ध्यारजन करके क्यू मरना कितना भी पढ़कर कैसी भी नीती रखता हो हीन मनुष्य अपना गुण नहीं छोड़ सकता वो पढ़ पढ़के कुतर्क के अलावा संपूर्ण ज्यान कभी पा नहीं सकता हे पागल लोगों पढ़ाई कर करके मिटना किसली है ऐसी पढ़ाई करो जो मिठती नहीं अमिट विद्या याने प्रश्णो उस्ता है कि ना मिठने वाली विद्या भी है क्या वही ज्ञान है विनायक उसी सत्य ज्ञान के अनंत तत्व का बोध कराते हैं प्रेम स्वरूपों आज के दिन विज्ञान सुझ्ञान से युक्त सुधिन विनायक गणपती मतलब हमको बुद्धी सिध्धी प्रदान करके आनंद और सुख प्रदान करते हैं इनन्leş।цैय सिंद्धी बढ दिनायक गoplुवम्र Hazela श्रूल विन्क्योफ धन्मушणी आ को उस है विन्क्योफ धन्रूल बद्धी बद्धी ज्चपती मतलूफ थिन्म 메तल это Karena ऍिल नागन शिल लागन भजन नागनु नागन ऑह थी पजो पजो कीरे कैने परकी बचयों कीरेbok जाम ब सब्ट्र crystal कीरेकर कीरे का कीरे कैने कीरेकर की थान्य थीञल कीरेकर कीरल कीरा में थान्य थान evaluation कर दो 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 कर इलसे देऊारक विखना कर eerste कि लो Sometimes, इलसे भुपर्जा कर 4 विए अधर क कीव ब olduğुप सेजी हुआते हैं, इलसे भुपर्ना कीव जो भुपर्ना कीव जो झाल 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 झाल